Hello friends, welcome to Quant Study. Quant Study में आप सबका स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं हमारे SANKALP BATCH का पहला चैप्टर, पहला लेक्चर है उसका भी आज, और हमारा पहला चैप्टर है SIMPLIFICATION। ठीक है, शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी एक्टिव हैं। डायरेक्ट लिंक्स सामने आपकी स्क्रीन पर हैं, जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। तो ये हैं हमारे वो टॉपिक जो कि हम SIMPLIFICATION में कवर करने वाले हैं। शुरुआत करेंगे हम लर्न करना स्क्वायर्स को। स्क्वायर्स को लर्न करेंगे, 10 से लेकर 30 तक के स्क्वायर लर्न करेंगे, 30 से 40 के भी करेंगे, पर फिलहाल अभी हम 30 तक ही करेंगे। इनकी ज़रूरत बाद में पड़ेगी तो हम इनको बाद में ही करेंगे, हो सकता है ज़रूरत ना ही पड़े। तो फिलहाल हम 10 से लेके 30 के स्क्वायर लर्न कर, लर्न करेंगे। कुछ स्क्वायर आपको लर्न करने पड़ेंगे, कुछ की मैं आपको ट्रिक बता दूंगा। पार्ट सेकंड में हम क्यूब्स भी लर्न करेंगे। क्यूब्स हमें 1 से लेके 10 तक ही करने हैं। 11 से 15 भी हम कर सकते हैं, पर फिलहाल के लिए हम 1 से 10 तक के ही क्यूब्स लर्न करेंगे। थर्ड पार्ट में हम करेंगे कि नंबर्स का स्क्वायर निकालना। जैसे कि 30 तक तो हमने स्क्वायर लर्न किए हैं ना, तो 30 के ऊपर भी तो नंबर्स होते हैं, उनके हमें स्क्वायर कैसे फाइंड करनी है वो चीज़ हम सीखेंगे। तो यहाँ पर लिखा हुआ है मैंने नियर टू 50, यानी कि उनकी रेंज होगी 32 से 75 के बीच, तो उन नंबर्स का स्क्वायर हम फाइंड करना सीखेंगे। फोर्थ पार्ट में हम सीखेंगे स्क्वायर फाइंड करना जो कि 75 के ऊपर होंगे और उनकी रेंज होगी 130 तक। तो 76 से 130 तक की रेंज पे हम नंबर्स को फाइंड करना सीखेंगे और ये सारे आते हैं नियर टू 100 वाले पार्ट में। नेक्स्ट हमने अब स्क्वायर ढूंढना तो सीख लिए नंबर्स की, जो जहाँ तक पॉसिबल रेंज है हमारी 130 तक की पॉसिबल रेंज है, जहाँ तक हमें नंबर पूछे जा सकते हैं पेपर में, उनके स्क्वायर तो हमने लर्न कर लिए, सीख लिए कैसे फाइंड करने हैं। नेक्स्ट चीज़ ये भी तो आ सकती है कि उन जो हमें एक नंबर दिया होगा उसका स्क्वायर रूट निकालना है, तो स्क्वायर रूट निकालना भी हम सीखेंगे हमारे फिफ्थ पार्ट में। साथ ही हमारे सिक्स्थ पार्ट में हम क्यूब रूट निकालना सीखेंगे। अगर आपको स्क्वायर रूट आ गया ना तो क्यूब रूट तो आपके लिए बच्चों का खेल होगा। आपको दिखने में लग रहा है कि क्यूब रूट तो बड़ा होता है, ये ज़्यादा मुश्किल होगा, पर ऐसा नहीं है। स्क्वायर रूट आ गया, क्यूब रूट आपके लिए बहुत आसान होगा। और फाइनली हम अपने चैप्टर को एंड करेंगे बोडमास के कंसेप्ट सीख के। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि हमें, अ, 13 का स्क्वायर या फिर 27 का स्क्वायर ऐसे क्वेश्चन सीधा नहीं आएंगे। हमें क्वेश्चन आएंगे किस फॉर्मेट में कि 13 का स्क्वायर प्लस 27 का स्क्वायर माइनस One fifty one into four twenty is equals to what. ऐसे टाइप पे आएंगे हमें क्वेश्चंस। हमें डायरेक्ट नहीं पूछा जाएगा कि थर्टीन का स्क्वायर क्या है, ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर क्या है, तो हमें ऐसे फॉर्मेट पे क्वेश्चन आएगा जिसे हमें सॉल्व करके फाइनल आंसर बताना होगा। अगर हमें थर्टीन और ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर सीधा ही आता होगा तो हम सीधा वहाँ पे नंबर लिख देंगे, तो हमारी इक्वेशन बनेगी one sixty nine plus seven twenty nine and so on, ठीक है। पर उसके लिए हमें इन नंबर्स के स्क्वायर आना ज़रूरी है। अगर नंबर हमारा फोर्टी फाइव भी होगा जो कि बड़ा है, जो कि हमने लर्न नहीं किया होगा, उसकी भी एक ट्रिक है जो कि आपको दो सेकंड में बता देगी कि फोर्टी फाइव का स्क्वायर क्या होगा। फिर हम वो वैल्यूज़ डालेंगे और ऐसी इक्वेशन को सॉल्व करेंगे बोर्ड मास के थ्रू, ठीक है। तो ये सात टॉपिक हम कवर करेंगे हमारे SIMPLIFICATION चैप्टर में। तो शुरू करते हैं हमारा चैप्टर हमारे पार्ट वन से, जिसमें हम स्क्वायर्स याद करेंगे और साथ ही मैं आपको पार्ट टू भी आज ही करा दूंगा जिसमें हम क्यूब्स भी याद करेंगे। कुछ हम याद करेंगे, कुछ हम ट्रिक से सीख लेंगे। ट्रिक सिर्फ आपको स्टार्टिंग में याद कराने के लिए है, एक बार आपको स्क्वायर लर्न हो गया तो आपको ट्रिक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए चलते हैं।
ओके, तो पहले पहली स्लाइड में लेफ़्ट साइड से हम शुरू करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ है कि हमें यूनिट डिजिट यानी कि वंस प्लेस में जो डिजिट आते हैं वो हमें याद होने चाहिए। इसका रीज़न ये है कि कल को हमें कोई भी नंबर जिसका हमें स्क्वायर निकालना है वो आए तो हमें एटलीस्ट उसका एक डिजिट तो पता हो जो कि होगा यूनिट डिजिट, ठीक है। अब देख सकते हैं कि वन से लेके थ्री तक के यूनिट डिजिट वही हैं जो उनकी एक्चुअल वैल्यू है। वन का वन, टू का फोर और थ्री का नाइन। फोर से लेके टेन तक जो है, फोर से लेके एक्चुअली नाइन तक जो है वो टू डिजिट नंबर है, पर हमें सिर्फ यूनिट डिजिट पे फोकस रखना है। तो फोर से लेके टेन तक के जो स्क्वायर्स हैं उनके यूनिट डिजिट वो हैं जो मैंने इस इमेज में अंडरलाइन किए हुए हैं। लाइक फोर का स्क्वायर सिक्सटीन है तो उसका यूनिट डिजिट सिक्स है, फाइव का ट्वेंटी फाइव है, यूनिट उसका यूनिट डिजिट फाइव है एंड सो ऑन। तो अब सबसे पहला काम आप ये करो कि वीडियो पॉज करो और ये जितने भी मैंने जो इमेज लिखी यहाँ पे शो हो रही है इसको आप एक कॉपी पे नोट डाउन कर लो। अब पॉइंट आता है कि हमें इसका फ़ायदा क्या है। अब देखो ये जो एग्जांपल है जैसे सत्ताईस का स्क्वायर हमें निकालना है, आपको पता है सेवन इंटू सेवन है फोर्टी नाइन, यानी कि इसका यूनिट डिजिट आ गया नाइन, ठीक है। तो आप इधर क्या करोगे, जो वंस पोजीशन आपको दिख रही है इस पर आप नाइन भर दोगे, ठीक है। अब आपको बस बाकी के दो यूनिट्स याद रखने हैं, ठीक है। वो आप जब एटलीस्ट ये वाला भर लोगे तो आप कुछ ना कुछ करके वो वाले भी कुछ ना कुछ करके याद कर ही लोगे। फ़िलहाल ये ट्रिक ये है कि हमें यूनिट डिजिट याद होना चाहिए। इसका एक हेल्प ये भी होगी कि कभी-कभी आपको आंसर पता होता है पर आपको याद नहीं होता कि ये किस नंबर का स्क्वायर है। फॉर एग्जांपल आपको दो नंबर याद है सिक्स सेवेंटी सिक्स और एक हो गया सेवन ट्वेंटी नाइन, पर आपको ये नहीं याद आ रहा कि ये किस नंबर के स्क्वायर्स थे, मतलब कि सिक्स सेवेंटी सिक्स आना है ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर या सेवन ट्वेंटी नाइन। तो इसमें आपको ये हेल्प मिलेगी जब आप ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर याद करोगे तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, तो सेवन ट्वेंटी नाइन जिसका यूनिट डिजिट नाइन आ रहा है आपको वो याद आ जाएगा कि अच्छा ये सेवन ट्वेंटी नाइन ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर होना चाहिए। नेक्स्ट एग्जांपल आप देखो फोर्टी थ्री का स्क्वायर, अब फोर्टी थ्री है, थ्री थ्री ज़ नाइन, तो इसका यूनिट डिजिट भी नाइन होगा। तो इस तरीके से आपको यूनिट डिजिट तो हर किसी के पता होंगे।
और अब एक चीज़ नोटिस करना कि सेवन का स्क्वायर किया और थ्री का स्क्वायर किया, दोनों के यूनिट डिजिट तो नाइन आए, ठीक है। यानी कुछ नंबर ऐसे हैं जिनका स्क्वायर आप करोगे तो उनके जो यूनिट डिजिट हैं वो सेम आते हैं। तो ये रहे वो नंबर, जैसे वन और नाइन का सेम है, टू और एट का सेम है, थ्री और सेवन का सेम है, फोर और सिक्स का सेम है। इसको याद करने की ट्रिक ये है कि कोई भी आप एक नंबर याद कर लो, अब इन दो नंबर का सम जो है वो टेन होना चाहिए। फॉर एग्जांपल आपने याद किया कि नाइन का जो यूनिट डिजिट है वो वन है, क्योंकि नाइन नाइन ज़ा एटी वन। अब आपने देखना है कि नाइन को अगर हमें टेन बनाना है तो उसमें क्या ऐड करेंगे, वन ऐड करेंगे, तो नाइन का और वन का सेम हो जाएगा। वैसे ही अगर आपको टू का याद है कि फोर है, एट टू में आप एट ऐड करोगे तो टेन बनेगा, तो एट का भी यूनिट डिजिट फोर ही होगा। सिमिलरली थ्री सेवन और फोर सिक्स। अब ये आ गया क्यूब्स। जैसे आपने स्क्वायर्स में यूनिट डिजिट लर्न किए, आपने सब हर किसी के यूनिट डिजिट लर्न किए या ट्रिक के साथ कुछ भी बना के आपने उनको लर्न कर लिया, वैसे ही आपको क्यूब्स में लर्न करने हैं, पर क्यूब्स में आपको सिर्फ चार नंबर्स के लर्न करने हैं, टू, थ्री, सेवन और एट, क्योंकि ये जो है ये इंटरचेंजेबल डिजिट्स हैं। इसके अलावा कोई भी नंबर है, जैसे वन का वन ही है, फोर का फोर ही है यूनिट डिजिट, फाइव का फाइव ही है, सिक्स का सिक्स की सिक्स ही है, नाइन का नाइन ही है। बस बचे टू, थ्री, सेवन, एट। इसकी भी ट्रिक ये है कि इनको भी आपने टेन बनाना है, तो ये इनके यूनिट डिजिट आपस में इंटरचेंज हो जाएंगे। जैसे कोई भी नंबर होगा जिसका यूनिट, जैसे फॉर एग्जांपल टू का क्यूब है एट, वैसे ही एट का क्यूब आ रहा है पाँच सौ बारह जिसमें यूनिट डिजिट है टू, तो टू और एट इंटरचेंजेबल हैं, वैसे ही थ्री और सेवन भी इंटरचेंजेबल हैं। अब ये है इलेवन से ट्वेंटी के स्क्वायर्स, इनको हम थ्री पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। पहले चार नंबर यानी कि इलेवन से फोर्टीन, ये आ गया फर्स्ट पार्ट, फिर अगले दो नंबर यानी फिफ्टीन और सिक्सटीन, ये आ गया सेकंड पार्ट, और लास्ट के चार नंबर सेवनटीन से ट्वेंटी, ये आ गया थर्ड पार्ट। ठीक है, इन सब तीनों पार्ट्स की अलग-अलग ट्रिक्स हैं, इसलिए हमने इनको अलग-अलग डिवाइड किया। अब बात करते हैं पहले चार नंबर्स की, यानी कि फर्स्ट पार्ट की। उनमें क्या है, आपको जो ये हैं वंस डिजिट जो हैं, यूनिट डिजिट जो हैं वो आपको लर्न तो हो गए हैं। अब हम बात करेंगे इनके बाकी दो डिजिट की। पहले चार में इनके जो हंड्रेड डिजिट वाली पोजीशन है उन सब में वन आएगा। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, पहले चार नंबर्स के हंड्रेड डिजिट वाली पोजीशन में सब में वन आएगा। जैसे आप देख सकते हैं इलेवन का square one twenty one, hundred digit पे वन है, ट्वेल्व का square one forty four, hundred digit पे वन है, एंड सो ऑन। ठीक है, अब बात आई मिडल के दो डिजिट यानी फिफ्टीन और सिक्सटीन की। फिफ्टीन का जो है उसके लिए अलग से ट्रिक है, वो मैं आपको वीडियो के एंड में, नंबर फिफ्टीन का नहीं है बेसिकली, जितने भी डिजिट्स हैं जो फाइव से फाइव से एंड होते हैं, लाइक फिफ्टीन, ट्वेंटी फाइव, थर्टी फाइव, इन सब की ट्रिक्स एंड में है। सिक्सटीन जो नंबर है वो आपको लर्न करना पड़ेगा कुछ भी करके, अब हर चीज़ की ट्रिक नहीं मिलेगी। अब बात करते हैं लास्ट के चार नंबर्स की, यानी कि sixteen, seventeen, eighteen, ओ सॉरी सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी की।
इनमें यूनिट डिजिट एज यूजुअल आपको पता ही होगा, बचेंगे हमारे पास दो डिजिट, यानी कि टेंस प्लेस वाला और हंड्रेड्स प्लेस वाला। इसमें सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है कि आप इस ट्रिक के थ्रू सीधा का सीधा दोनों डिजिट आप जो है फिल कर सकते हैं। और वो ट्रिक क्या है, जैसे 17 का है, फॉर एग्जांपल 17 हम नंबर लेते हैं, उसमें क्या है कि यूनिट डिजिट तो 9 रहेगा ही रहेगा, आपको पता है, और जो बाकी दो पोजीशन है उसमें आपको सेवन को फोर से मल्टीप्लाई करना है। सेवन को फोर से मल्टीप्लाई करने पे आपके पास आएगा ट्वेंटी एट, तो वो ट्वेंटी एट आ जाएगा बाकी दो जगहों पे, तो आपके पास आ गया सेवनटीन का स्क्वायर इज़ टू एटी नाइन. वैसे ही एटीन, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, यूनिट डिजिट पे फोर आएगा। अब बचे बाकी के दो डिजिट, तो हम एट इंटू फोर करेंगे। एट इंटू फोर क्या होता है थर्टी टू, वो हम यहाँ पे फिल कर देंगे। एटीन का स्क्वायर आ गया थ्री ट्वेंटी फोर। ये फिफ्टीन और सिक्सटीन जो मैंने आपको बताया कि वीडियो के एंड में आपको कराऊंगा और सिक्सटीन का आपको लर्न करना है। अब ये आ गए ट्वेंटी वन से थर्टी के स्क्वायर। आप वीडियो को पॉज करो और फटाफट से ये अपनी कॉपी पे नोट डाउन करो, इसकी ट्रिक्स मैं आगे बताऊंगा। अब ये है ट्रिक ट्वेंटी वन से थर्टी की। यहाँ पर मैंने ट्रिक लिखी भी हुई है, sum of both number should be fifty, यानी कि अगर आपको ट्वेंटी वन का स्क्वायर आता है, आप ट्वेंटी वन को फिफ्टी कैसे बनाओगे, उसमें ट्वेंटी नाइन ऐड करके, ठीक है। ट्वेंटी वन का स्क्वायर आता है तो आपको ट्वेंटी नाइन का स्क्वायर काफ़ी हद तक लर्न हो जाएगा, क्योंकि इसमें सिर्फ वंस प्लेस ही नहीं, वंस और टेंस दोनों प्लेस सिमिलर हैं। जैसे ट्वेंटी वन का फोर फोर्टी वन है, ट्वेंटी नाइन का एट फोर्टी वन है, सिर्फ हंड्रेड हंड्रेड प्लेस पे जो नंबर है उनके उनमें चेंज है, बाकी टेंस और वंस वाले पोजीशन वाले नंबर सेम ही है। वैसे ही ट्वेंटी टू का जो है फोर एटी फोर और ट्वेंटी एट का जो है सेवन एटी फोर, ये भी सेम, ट्वेंटी थ्री का फाइव ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी सेवन का सेवन ट्वेंटी नाइन। अब ये है वो नंबर twenty one, twenty two, twenty three, twenty four आप लर्न कीजिए। Twenty six, twenty seven, twenty eight, twenty nine आपको काफ़ी हद तक उन्हीं से ही लर्न हो जाएंगे। लर्न तो आपको करने ही पड़ेंगे, पर उनकी हेल्प से आपको काफ़ी हद तक लर्न हो जाएंगे। अब इसमें मैंने एक पॉइंट नहीं लिखा ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर, वो मैं इसमें लिखना भूल गया हूँ, वो आप लिख लो। ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर इज़ सिक्स ट्वेंटी फाइव. तो ये सब थे इलेवन से लेके थर्टी तक आपको जो स्क्वायर्स लर्न करने हैं उनके लिए ट्रिक। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको इन्हीं ट्रिक पे डिपेंड रहना है, आपको जस्ट एक स्टार्ट देने के लिए कि आपको ज़्यादा रटना ना पड़े, तो थोड़ी सी मैंने आपको ट्रिक्स बता दी हैं ताकि आप लर्न कर सको। आपको सिर्फ इन्हीं पे डिपेंडेंट नहीं रहना है, वो जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे आपको ये नंबर्स लर्न हो जाएंगे अपने आप ही। अब वीडियो ख़त्म करने से पहले जैसा मैंने कहा था मैं आपको उन नंबर्स के बारे में उनका स्क्वायर निकालना बताऊंगा जिनका यूनिट डिजिट फाइव पे एंड होता है, यानी कि फिफ्टीन, ट्वेंटी फाइव, थर्टी फाइव। इसका बिल्कुल सिंपल सा कंसेप्ट है, जैसे आप देख सकते हो फिफ्टीन, ट्वेंटी फाइव, थर्टी फाइव ये सब नंबर फाइव पे एंड होते हैं, तो जो लास्ट के दो डिजिट होंगे वो हमेशा फाइव का स्क्वायर होंगे, दैट इज़ ट्वेंटी फाइव. जैसा आप इस एग्जांपल में भी देख सकते हैं, फिफ्टीन वाली एग्जांपल में हमने लास्ट के दो दो डिजिट थे यानी कि टेंस और वंस पोजीशन वाले, उधर ट्वेंटी फाइव लिख दिया। अब जो इसके आगे का नंबर है, ज़रूरी नहीं है सिर्फ हंड्रेड, वन थाउजेंड पोजीशन भी आ सकती है, इस पोजीशन पे क्या आएगा? इस पोजीशन पे वो नंबर आएगा जो क्वेश्चन में पूछा हुआ जो हंड्रेड पोजीशन है, यानी कि फिफ्टीन का जो हंड्रेड पोजीशन नंबर है, इसमें जो है वन है, उसको नेक्स्ट नंबर से हम मल्टीप्लाई कर देंगे। वन इंटू टू करेंगे तो इस पोजीशन पे आ गया जो हंड्रेड वाली पोजीशन है वहाँ पे आ गया टू, यानी फिफ्टीन का स्क्वायर हो गया टू ट्वेंटी फाइव। इसके बिल्कुल राइट साइड में नेक्स्ट एग्जांपल है जिसमें हमारा जो हंड्रेड पोजीशन नहीं फिल हो रही बल्कि दो पोजीशंस फिल हो रही है, हंड्रेड और थाउजेंड वाली। क्यों? क्योंकि ट्वेंटी फाइव का जो हमने स्क्वायर है ट्वेंटी फाइव तो भर दिया लास्ट के दो डिजिट में, पर जो आगे के दो डिजिट हैं उसमें four into five which is twenty, twenty जो है टू डिजिट नंबर है। टू डिजिट नंबर आए, थ्री डिजिट नंबर आए, हमें फ़र्क नहीं पड़ता, वो हम इसके आगे भर देंगे जितने भी डिजिट नंबर आएगा। फोर फाइव से ट्वेंटी आया, टू डिजिट नंबर आया तो हमने ट्वेंटी लिख दिया। अगर यहाँ पे फॉर एग्जांपल सिक्सटी फाइव का पूछा होता तो सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, तो वो फोर टू टू फाइव हो जाता। तो ये चीज़ें आप हवा में ही सॉल्व कर सकते हो बिल्कुल बेसिक सी ट्रिक्स के साथ। जैसा कि ये रही एक और एग्जांपल, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हमने लास्ट में भरा और थ्री का नेक्स्ट नंबर क्या होगा, फोर, तो थ्री इंटू फोर इज़ ट्वेल्व, तो थर्टी फाइव का स्क्वायर आ गया वन टू टू फाइव। सो ये रहे आज के टॉपिक्स जो हमने सारे कवर किए हैं। हमने आज छः चीज़ें कवर की हैं और मुझे लगता है कि इन चीज़ों को बार बार रिवाइज़ करने से आपका एटलीस्ट स्टार्ट करना, इन नंबर्स को याद करना आसान हो जाएगा। हालांकि आपको इन पे रिलाई नहीं करना है, इन दी एंड आपको इन नंबर्स के स्क्वायर याद होने ही चाहिए। तो ये जस्ट एक बिगिनिंग है जिससे आपको थोड़ी हेल्प मिल जाएगी।
और इन्हीं के साथ हमारा जो SIMPLIFICATION का पार्ट वन है वो यहीं पर ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, आपको जो मैंने ट्रिक्स बताई वो आपको अच्छी लगी और इनसे आपको हेल्प मिल रही है स्क्वायर्स को लर्न करने में, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इन नंबर्स को, इन स्क्वायर्स को याद करने में प्रॉब्लम ना आए। Thank you so much.